क्या हो रहा है? प्रेस प्रश्न किसने किससे पूछ रहे हैं? विपक्ष से। सत्ता से पूछने की नहीं पूछना चाहिए।
तो क्या करें, विपक्ष से सवाल करना छोड़ दे। वो उस विपक्ष से सवाल पूछा जा रहा है जिस विपक्ष ने 55 साल 60 साल तक राज किया इस देश पे।
हाँ तो हम जवाब दे रहे हैं।
उस उस विपक्ष से क्या सवाल नहीं पूछा जाएगा? और वही विपक्ष जब 10 साल जब 10 साल का मौका बीजेपी को देती है, वही विपक्ष जब 10 साल का मौका बीजेपी को देती है तो इसके बाद सवाल करती है।
नहीं पूछना चाहिए। आज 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 के आज आज कैबिनेट में आ, आज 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 कैबिनेट में जेसीबी नदी में डालने का अधिकार दे दिया गया पर्यावरण के कानून तोड़ के। इस पर प्रश्न होना चाहिए था।
बिल्कुल होना चाहिए।
आबकारी नीति आई है उसको आज जरा स्टडी कर लीजिए कल मैं उस पर प्रेस करूँगा।
इस इस विषय को लेकर के मैं कह रहा हूं भाई कांग्रेस को सामने आना चाहिए, मुखर होकर बोलना चाहिए।
मैं मेरा मेरा आपसे पर्टिकुलर आपसे मतलब नहीं है।
कांग्रेस पार्टी जो उसके कांग्रेस कपिल सिब्बल क्या थे?
कांग्रेस पार्टी ने तो ताला खोला।
कपिल सिब्बल किसके पक्ष में खड़े थे?
कांग्रेस पार्टी ने ताला खोला।
कपिल सिब्बल किसके पक्ष?
कांग्रेस पार्टी मैं कांग्रेस कपिल सिब्बल सपा कांग्रेस कपिल सिब्बल सपा में है वो जवाब देंगे।
सर मैं कपिल सिब्बल की बात कर रहा हूं। कपिल सिब्बल जी किसके पक्ष में खड़े थे सर?
कांग्रेस पार्टी मैं क्या कह रहा हूँ कपिल सिब्बल
कपिल सिब्बल जी किसके पक्ष में खड़े थे? और कपिल सिब्बल और कांग्रेस पार्टी ने जो जितने भी लॉयर्स सेट किए थे वो लॉयर्स किसके पक्ष में खड़े थे सर?
देखिए कपिल सिब्बल समाजवादी पार्टी में है मैं उसका उत्तर नहीं दूँगा।
सब के सब राम मंदिर, राम मंदिर ना भाई, राम मंदिर के विपक्ष में ही तो खड़े थे सर।
देखिए ऐसा नहीं है। तो आपने अगर कपिल सिब्बल को कोट कर रहे हैं नरसिम्हा राव को भी कोट कीजिए आप राजीव गांधी को भी कोट कीजिए मुझे अच्छा लगेगा।
हाँ बिल्कुल सही बात है भाई राजीव भाई मैं कह रहा हूं वो भी सत्य है, वो भी सत्य, लेकिन आप एक एक चीज को स्वीकार तो करेंगे तब वो दूसरी चीज को स्वीकार कोई करेगा।
तो आप केवल नरसिम्हा राव को नहीं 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 साहब नहीं जो चीज़ घटना घटी जो नहीं मैं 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 बिल्कुल पक्षधर नहीं हूँ।
आप ये मानेंगे? आप एक बात मान,
मेरे हिसाब से मैं सनातनी हूँ और मेरे हिसाब से मुझे शंकराचार्य के हिसाब से चलना चाहिए।
पूरे देश में बात यही चल रही है कि आखिर 2024 में सरकार कौन बनाएगा। और दूसरी तरफ Uttarakhand में भी एक बात हो रही है कि भाई Uttarakhand में दूसरी बार गवर्नमेंट कांग्रेस की आने वाली थी, आई नहीं, उस पर बार बार मैं चर्चा कर चुका हूं, कोई फायदा नहीं है। लेकिन अब फायदा यह है कि 2024 में आखिर Uttarakhand को कितना बेनिफिट मिलने, मिलने वाला है। उस वक्त जब प्रदेश अध्यक्ष Karan Mahra जी हों और सभी लोग कहते हैं भाई युवा चेहरा, युवा चेहरा, तो कितना बदलाव आपको देखने को मिल सकता है, क्या लगता है आपको?
देखिए युवा होने का एक फ़ायदा मुझे ये हुआ है कि मैंने लगातार 19 महीने गांव-गांव घर-घर घूम के काम किया है और 24 फोर इंटू सेवन मैं काम कर रहा हूँ।
जी।
आप सब लोग उस चीज़ को देखते हुए यूट्यूब और उसमें।
जी।
फ़ायदा ये हुआ है कि जो पार्टी लगातार दूसरी हार के बाद हमारा कार्यकर्ता निराश था, आज बाहर निकलने लगा है। आज हमारे जो भी कार्यक्रम हो रहे हैं वो ठीक ठाक हो जा रहे हैं, मतलब लोग आ रहे हैं और कार्यकर्ता लड़ने के लिए तैयार है। मुद्दे अनेक हैं और इस बार जो मुझे काम सौंपा गया था, मैं सौभाग्यशाली हूँ कि सारे बूथ कमेटियाँ बन गई हैं, उनका सत्यापन हो चुका है और चुनाव से पहले ही हमारे 95 परसेंट से ज़्यादा हमारे मंडलम की नियुक्तियाँ हो चुकी हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था। इनके बीजेपी के जो केंद्र हैं इनके शक्ति केंद्र, उनसे लड़ने के लिए। तो मुझे लगता है इस बार चुनाव थोड़ा फ़र्क होगा, इस बार नेता भी चुनाव लड़ेगा और संगठन भी चुनाव लड़ेगा। नहीं तो ये देखा जाता था जो व्यक्ति चुनाव लड़ता था उसकी व्यक्तिगत टीम ही चुनाव लड़ती थी कांग्रेस में, और इस बार आपको संगठन बहुत मजबूती से चुनाव लड़ते हुए देखा
चूंकि आपने कहा कि यु, युवा होने का फायदा जो मिला, लेकिन मैं कह रहा हूं क्या युवाओं को आप उतना जोड़ पाए? क्योंकि फाइनली वोटर्स ही वोट देगा, तो क्या आप युवाओं को जोड़ पा रहे हैं?
निश्चित ही मैं जहाँ भी जा रहा हूँ, आप देखिए जितने हमारे जिला अध्यक्ष बने हैं वो मैक्सिमम युवा हैं, और जितने भी, चाहे वो ट्रिपल एस सी भर्ती घोटाला हुआ, चाहे पटवारी पेपर लीक हुआ, चाहे अंकिता का मामला था, उनमें बढ़ चढ़ के युवाओं ने और जो हमारी बहनें हैं उन्होंने प्रतिभाग किया और युवाओं से संबंधित मुद्दे ज़्यादा लेके हम लोग चले हैं।
हम्म। जी।
हालांकि हमने कुछ नहीं छोड़ा, किसान से लेके सब कुछ किया और युवाओं की लड़ाई हम लड़ रहे हैं और युवा हमारे साथ।
लेकिन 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 अभी अभी जब नेता प्रतिपक्ष आपके यशपाल आर्य जब अभी बोल रहे थे तो उन्हें बोलते उन्होंने बोलते बोलते कहा कि मैं कुछ समय पहले भी इन्हीं चेहरों को देख रहा था और आज भी मैं उन्हीं चेहरों को देख रहा हूं, तो चेहरे नए मतलब एड ऑन नहीं हुए।
देखिए नहीं नहीं गलत है। आप जहाँ बैठे हैं इस प्रतिष्ठान के जो मालिक हैं, नहीं, मैं मैं आप, आप ही की बात का उत्तर दे रहा हूँ।
नहीं, उन्होंने ही बोला, उन्होंने ही बोला।
असल में होता क्या है कि जब युवा और सीनियर्स एक मिक्स मीटिंग होती है तो युवा अक्सर कुर्सी अपने सायाने के लिए छोड़ता है। कांग्रेस एक संस्कारी पार्टी है और जो कुर्सियों में बैठते हैं वो हमेशा कोशिश करते हैं जो उनके सीनियर हैं या जो एजेड लोग हैं उनको पहले बैठाएं, और युवा आपने देखा आप पीछे खड़े थे या पीछे की पंक्ति में थे, तो उस वजह से शायद उनको लगा होगा। लेकिन युवाओं की भागीदारी बहुत अच्छी संख्या में थी और युवाओं को मैं धन्यवाद देता हूं कि उनने, क्योंकि हॉल से ज़्यादा लोग थे, तो युवाओं ने अपने सीनियर्स को, अपने बड़ों को सीटें दी और उस वजह से शायद यशपाल जी को लगा हो।
आपने चाणक्य को कोट किया था, कोट करते हुए कुछ बातें कही थी आपने कि भाई अगर राजा व्यापारी होता होता है तो बेच प्रजा मतलब बेचने की बात हो गई थी।
व्यापारी प्रजा भी का।
दूसरी तरफ तेलंगाना में भी अभी जो अडानी अंबानी को लेकर के आप लोग बोलते हैं, तो अडानी ग्रुप ने समझौता किया, ठीक है, पावर वो जो मेगावाट बनाने की बात की गई, वो क्या है? वो अडानी के साथ क्या रिलेशन बिल्ड करना नहीं है?
आ, मैं इसमें यही कहूँगा आपसे, एक बार जो मसौदा है उसको देखने की ज़रूरत है।
हम्म। नहीं, मैंने कहा फिर भी फिर भी सरकार तो आपकी है ना, और और अडानी आकर के आपके स्टेट में ही तो वो आ, कुछ भी कर रहा है।
नहीं, मैं आपकी बात, आपके आने, आप सुनिए, मैं मैं सर मैं आप ही की बात का उत्तर दे रहा हूँ। दो चीज़ में डिफरेंस है। एक देश का प्रधानमंत्री दूसरे देश में कोई मान दिलाने के लिए किसी कंपनी के हेड को, किसी मालिक को इंट्रोड्यूस कराए। एक सरकार का प्रधानमंत्री बैंकों का पैसा कंपनी को चलाने के लिए लोन दे और फिर उसी देश की संपत्ति को उसी लोन पे उसको खरीदने की छूट दे, ये फ़र्क है। और एक सरकार में कोई व्यापारी आता है और उस सरकार की शर्तों के अनुबंध के अनुसार वो काम करता है, दोनों में डिफरेंस है।
नहीं तो व्यापारी कोई भी काम करेगा सर किसी क्लॉज में तो करेगा, क्लॉज से बाहर जाकर तो काम नहीं कर सकता।
हमारा ये कहना है कि अगर कोई व्यापार, देखिए मैं मैं नहीं नहीं मैं देखिए मैं फिर वो कह रहा हूँ, जो हमारा आरोप है उनके लाखों करोड़ रुपए का कर्ज माफ़ करना।
तो जिनसे आरोप है उनके उनके साथ संबंध क्यों बना रहे हैं आप?
सर मैं क्या कह रहा हूँ, मेरी बात तो सुनिए, ये देश कानून से चलता है। अभी तक उसको ना तो सरकार ने अपराधी बनाया, ना उसके, ना हमारी गवर्नमेंट आएगी, हम हम, हम मैं मैं क्या कह रहा हूँ, जिस दिन गवर्नमेंट आएगी तो खराब कामों के खिलाफ कार्रवाई भी होगी।
आ, आप लोग बना रहे हैं ना, कोई कांग्रेस के लोग तो अपराधी बना रहे हैं ना उन्हें। गवर्नमेंट आएगी तो आप तो उनके साथ समझौता करेंगे डेवलपमेंट को लेकर के।
सही, इस समय इस समय अच्छा एक आप आप देखो, मैं कानून के हिसाब से बात करूँ, एक कानून संविधान और उसके हिसाब से चलता है, कानून के हिसाब से। अगर कोई व्यापारी मेरे यहाँ आता है, बिट करता है और बिट में वो क्वालिफाई कर रहा है, कंपनी में कोई ऑफिशियली कहीं कोई दिक्कत नहीं है, मैं कैसे रोक सकता हूँ? मैं अगर मुख्यमंत्री हो जाऊँ तो भी नहीं रोक सकता,
हाँ तो बेसिकली बिजनेसमैन बिजनेसमैन होगा, वो पार्टी से उसका कोई लेना नहीं है इसका मतलब।
बिजनेसमैन होगा। लेकिन तो मैं सर आप ही की आप मेरी बात को समझ ही नहीं पा रहे। इसका मतलब मैं कह रहा हूँ अडानी और अंबानी पे जो हम आरोप लगाते हैं, हम लगाते हैं कि सरकार ने अपने बैंक से उनको ऋण दिया, अपनी ही सरकार की परिसंपत्तियों को औने पौने दाम पर उस ऋण से उनको खरीदने की छूट दी। सरकार के प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का काम नहीं है कि किसी कंपनी के मालिक को ले जाकर किसी सरकार पे दबाव बनाए कि इनको कोल माइन दे दो, इनको फलानी चीज़ दे दो। ये झगड़ा है सरकार से। ये झगड़ा है कि आप जैसे हमने चौहत्तर हज़ार करोड़ रुपया किसानों का माफ़ किया मनमोहन सिंह जी ने, हम ये कहते हैं चौहत्तर हज़ार करोड़ आपके किसानों का माफ़ करने के लिए नहीं है, लेकिन आप अडानी और अंबानी की लाखों करोड़ रुपया कंपनियों का माफ़ करो, ये झगड़ा है। अगर वो सही कागजात के साथ किसी जगह बिट करते हैं तो हम कैसे रोक सकते हैं?
चाणक्य चाणक्य का एक कोट जो सोशल मीडिया पर वो भी वायरल होता है कि वो कि जब विपक्ष जो है पूरा एक साथ हो जाए तो ये मान लो कि राजा ईमानदार है। अब और पूरा विपक्ष, वो विपक्ष जो आम आदमी पार्टी के नेता केजरीवाल कांग्रेस के ऊपर बड़े बड़े आरोप लगाए, कांग्रेस के नेताओं के ऊपर आरोप लगाए, और आप सभी लोग एक साथ एकत्रित हो गए एक मंच पे।
देखिए, आपका प्रश्न वाजिब है। मैंने आज अपने संबोधन में भी कहा, अनेकों विचारधारा के जिनके आपसी एथिक्स नहीं मिलते वो भी आज एक हो रहे हैं। कारण उद्देश्य है भारत को सुरक्षित करना, नहीं, उद्देश्य है भारत को सुरक्षित करना।
सत्ता में आना। मोदी को हटाने का पर्पज तो यही है ना कि आप सत्ता में आइए।
देखिए, आपकी वर्जन ये है, मेरा वर्जन ये है कि अंकिता मरी है, मेरा वर्जन ये है कि सनातन धर्म के नाम से राजनीति करने वाले लोगों ने केदारनाथ में 230 किलो सोने की चोरी के बाद भी जांच नहीं बैठाई। मेरा आरोप यह है कि केदारनाथ बाबा के गर्भगृह के कानून देश के प्रधानमंत्री ने तोड़े। मेरा आरोप यह है कि अंकिता जब मरती है, वीआईपी के सारे सबूत मिटाए जाते हैं और सरकार ये कहती है कि कोर्ट डिसाइड की, कोर्ट सबूत के आधार पर डिसाइड करती है। मेरा आरोप यह है कि एक अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी को जिसने देश का मान सम्मान बढ़ाया, उसको सांसद को बचाने के लिए जिस तरीके से प्रधानमंत्री ने पहल की है, उस लड़की को जिसने खेतों में मेहनत करके अपने को पहलवान बनाया, उस लड़की को अपनी कुश्ती छोड़नी पड़ी है। ये मेरा प्रश्न है। मणिपुर में जिस तरीके की घटना करी, सौ से ज़्यादा महिलाओं को निर्वस्त्र करके घुमाया गया और देश का प्रधानमंत्री एक बार नहीं गया। अगर मेरे ख्याल से चुनाव होता सबसे पहले प्रधानमंत्री हमारा ये हमारी ये संग देश की इकोनॉमी, सर मेरे को पूरा कंप्लीट
ये ये जितने भी जितने भी स्टेट्स हैं, जितने भी स्टेट्स हैं, जितने भी स्टेट्स हैं, हर स्टेट्स में सिर्फ यही होता है कि चुनाव जहां होते हैं, जहां बीजेपी को प्रॉफिट होता है वहां बीजेपी जाती है, जहां पे कांग्रेस को प्रॉफिट होता है वहां कांग्रेस चली जाती है।
आप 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 देखिए, अब ये अब ये आपके आरोप पे मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि जब अंकिता मरी, मन की बात करने वाले ने एक दिन नहीं दिया, केदारनाथ आए, बद्रीनाथ आए, लेकिन अंकिता की बात नहीं गई। लेकिन हमारे राहुल गांधी ने केरल में भी एक पूरा दिन अपनी भारत जोड़ो यात्रा में अंकिता को समर्पित किया, दिन भर वो उसका बोर्ड लेके घूमते रहे।
जब कांग्रेस की सरकार राजस्थान में थी तो राजस्थान में कोई घटना होती है तो फिर बीजे फिर फिर कांग्रेस भी कुछ नहीं बोलती है।
और नहीं देखिए आप मेरे आ, आ, आप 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 मेरे नहीं, राजस्थान की घटना में स्पष्ट तौर पर सचिन पायलट ने अपना वक्तव्य दिया था और सारे राहुल गांधी से जो आगे उन्होंने भी बोला।
राहुल गांधी ने नहीं बोला था,
राहुल राहुल गांधी का स्टेटमेंट आप देख लीजिए, पत्रकारों ने पूछा है प्रेस में और उन्होंने जवाब दिया है।
राहुल गांधी ने नहीं कुछ। हम्म।
भाई प्रेस के संग दिक्कत में मैं जो बता रहा हूँ शायद आप गौरी लंकेश को भूल गए आप प्रसून वाजपेयी को भूल गए आप अभिसार शर्मा को भूल गए हैं। क्योंकि आज जो स्थिति है आज कहीं ना कहीं हमको लगता है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी के साथ साथ आज एक माहौल क्या हो रहा है? प्रेस प्रश्न किसने किससे पूछ रहे हैं? विपक्ष से। सत्ता से पूछने की नहीं पूछना चाहिए।
तो क्या करें, विपक्ष से सवाल करना छोड़ दे। वो उस विपक्ष से सवाल पूछा जा रहा है जिस विपक्ष ने 55 साल 60 साल तक राज किया इस देश पे।
हाँ तो हम जवाब दे रहे हैं।
उस उस विपक्ष से क्या सवाल नहीं पूछा जाएगा? और वही विपक्ष जब 10 साल जब 10 साल का मौका बीजेपी को देती है, वही विपक्ष जब 10 साल का मौका बीजेपी को देती है तो इसके बाद सवाल करती है।
नहीं पूछना चाहिए। आज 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 के आज आज कैबिनेट में आ, आ, आज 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 कैबिनेट में जेसीबी नदी में डालने का अधिकार दे दिया गया पर्यावरण के कानून तोड़ के। इस पर प्रश्न होना चाहिए था।
बिल्कुल होना चाहिए।
आबकारी नीति आई है उसको आज जरा स्टडी कर लीजिए कल मैं उस पर प्रेस करूँगा।
इस इस विषय को लेकर के मैं कह रहा हूँ भाई कांग्रेस को सामने आना चाहिए, मुखर होकर बोलना चाहिए।
मैं मेरा मेरा आपसे पर्टिकुलर आपसे मतलब नहीं है। जिस तरीके का नैरेटिव सेट किया जा रहा है देश में सनातन धर्म की ध्वजा जो है शंकराचार्य के हाथ में है। शंकराचार्य को ना दिखा के मोदी को दिखाना मंदिर के मामले में ये किसकी कमी है?
नहीं, शंकराचार्य तो मोदी के पक्ष में है।
बिल्कुल गलत है।
शंकराचार्य मोदी के पक्ष में देखिए, शंकराचार्य का स्टेटमेंट आप सुनिए।
नहीं उन्होंने
शंकराचार्य ने ये बात कही कि भाई वहाँ पर वो नहीं जा रहे, उनका एक अलग मैटर हो गया, हम नीचे बैठकर ताली नहीं बजा सकते, राइट। दूसरी दूसरी चीज, वो ये कह रहे हैं कि मोदी जैसा सनातनी व्यक्ति ही सत्ता में चाहिए, मैं मोदी का पक्षधर हूँ।
अब आपने आपने देखिए आपको जो पसंद है आपने वो कोट किया।
उन्होंने कहा
मैं आप नहीं नहीं आपने नहीं नहीं जितना आपने क्या किया उतना ही सर आपने जो बात कही उतना ही नहीं है।
नहीं, उन्होंने वही बात कही, उन्होंने जो बात कही है सर, मेरे पास जो बातें हैं रिकॉर्ड है, वही मैं बता रहा हूँ।
शंकराचार्य ने यह भी कहा कि मंदिर एक शरीर है आत्मा के रूप में मूर्ति होती है। जिस तरीके से जिस धड़ में सर नहीं होता है उसमें आत्मा नहीं रह सकती उसी तरीका तरीके से ये प्राण प्रतिष्ठा गलत है गलत समय पर हो रही। शंकराचार्य जी ने एक और शंका उत्पन्न की। उन्होंने ये कहा कि रामनवमी का इंतज़ार क्यों नहीं हुआ? और भी बहुत सारे उन्होंने श्लोक और उनका आप आपको जो चीज़ सूट करती है आप उतना ही बोल रहे हैं लेकिन जो असली चीज़ है उनको कोट नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल सारी बात सारी बातें कही है। मैं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ उन्होंने सारी बातें कही। आपकी बात आपकी बात मैं मान लेता हूँ कि उन्होंने जो बात कही, आप जो कह रहे हो उन्होंने वो सारी बातें कही है, करेक्ट होगी बात। लेकिन मैं कह रहा हूँ उन्होंने ये भी तो कहा कि मैं मोदी का पक्षधर हूँ, तो आप उनको कोट कर रहे हैं अपने पक्ष के लिए, तो भाई मोदी के अगर पक्ष में वो जा रहे तो मोदी के पक्ष चले जाइए आप भी।
देखिए मैं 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 मैंने नहीं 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 मैं नहीं नहीं आपने मुझसे कुछ जो क्वेश्चन किया मैं उसका उत्तर दिया। जो घटना परसों घटी है उसका विरोध या शंकाएँ शंकराचार्य ने पैदा की थी कही थी उसका समाधान नहीं मिला।
परसों की मैं अगर 22 तारीख 22 तारीख के कार्यक्रम का जिक्र करूँ मैं, आपको नहीं लगता कि ये इसका
जिन लोगों ने जिन लोगों ने जिन लोगों ने रामलला का सर जिन लोगों ने रामलला की लड़ाई लड़ी वो उस कार्यक्रम में नहीं थे। जिन लोगों ने कोर्ट में पैरवी की वो लोग उस कार्यक्रम में या उस उनको नहीं बुलाया गया।
वो तो जो विपक्ष में खड़े थे वो भी वो भी वहाँ नहीं थे।
नहीं नहीं उनको नहीं उनको नहीं बुलाया गया।
कांग्रेस पार्टी जो उसके कांग्रेस कपिल सिब्बल क्या थे?
कांग्रेस पार्टी ने तो ताला खोला।
कपिल सिब्बल किसके पक्ष में खड़े थे?
कांग्रेस पार्टी ने ताला खोला।
कपिल सिब्बल किसके पक्ष?
कांग्रेस पार्टी ने मैं कांग्रेस कपिल सिब्बल सपा कांग्रेस कपिल सिब्बल सपा में है वो जवाब देंगे।
सर मैं कपिल सिब्बल की बात कर रहा हूँ। कपिल सिब्बल जी किसके पक्ष में खड़े थे सर?
कांग्रेस पार्टी मैं क्या कह रहा हूँ कपिल सिब्बल
कपिल सिब्बल जी किसके पक्ष में खड़े थे? और कपिल सिब्बल और कांग्रेस पार्टी ने जो जितने भी लॉयर्स सेट किए थे वो लॉयर्स किसके पक्ष में खड़े थे सर?
देखिए, कपिल सिब्बल समाजवादी पार्टी में है, मैं उसका उत्तर नहीं दूँगा।
सब के सब राम मंदिर राम मंदिर ना भाई राम मंदिर के विपक्ष में ही तो खड़े थे सर।
देखिए, ऐसा नहीं है। तो आपने अगर कपिल सिब्बल को कोट कर रहे हैं, नरसिम्हा राव को भी कोट कीजिए, आप राजीव गांधी को भी कोट कीजिए, मुझे अच्छा लगेगा।
हाँ बिल्कुल सही बात है भाई राजीव भाई मैं कह रहा हूँ वो भी सत्य है वो भी सत्य, लेकिन आप एक एक चीज़ को स्वीकार तो करेंगे तब वो दूसरी चीज़ को स्वीकार कोई करेगा।
तो आप केवल नरसिम्हा राव को नहीं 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 साहब, नहीं, जो चीज़ घटना घटी, जो नहीं, मैं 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 बिल्कुल पक्षधर नहीं हूँ।
आप ये मानेंगे आप एक बात मान
मेरे हिसाब से मैं सनातनी हूँ और मेरे हिसाब से मुझे शंकराचार्य के हिसाब से चलना चाहिए। शंकराचार्य ने एक घटना का विरोध किया, उसमें शंका उत्पन्न की, तो मेरे मन में भी शंका है।
चलिए Uttarakhand में जो चुनाव है उस चुनाव को लेकर के भी दूसरी बार अभी कहीं जाना है सर को तो दूसरी बार भी चर्चा करेंगे खुल के चर्चा करेंगे सारी बातें क्रिस्टल क्लियर होकर के आपके सामने आएगी कि आखिर चुनाव में क्या कुछ होने वाला है। आपने जो समय दिया सर हमें बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।